Hello aspirants, so आज से जो हम लोग topic चालू करने वाले हैं, that is the topic of art and culture of 36 तो इसमें हम लोग सबसे पहले, आज देखेंगे, आज की classes में हम लोग देखना चालू करेंगे क्या the festivals in 36 तो इसको हम लोग देखेंगे, इसको सबसे पहले हमको कैसे question पूस्ता ये समझे, question उसमें पूस्ता है क कौन से मन्थ में वो बनाया जाते हैं, that too in Hindi मन्थ के हिसाब से पूस्ता है, उसकी तिथी पूस्ती है, ठीक है, कौन से पक्ष में मनाया जाता है, ये पूस्ता है question में, ठीक है, कौन से दिन, मतलब सुकलपक्ष के पहले दिन, सुकलपक्ष के दूसरे दिन, सुकलपक्ष के तो इस पर्टिकुलर टॉपिक को समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना होगा दा पक्ष एंड कलेंडर आपको समझना होगा तो हम लोग स्टार्ट क्लास उसी से करते हैं देन विल्ल मूव तो फेस्टिवल्स ठीक है चलिए तो आपके स्क्रीन पर जो दिख रहा है यह आपको मून और इसमें मून के आपको फेसेस दिख रहे हैं इसमें क्या है कि देखें मून जो है एक होता है हर पंद्रा दिन में मून जो है फुल मून डे आता है और एक हो आता है नियू मून डे फुल मून डे वाले दिन क्या होता है आपको जो आसमान पे पूरा का पूर चान देखता है पूरा मून दिखता है उस दिन बोलते है हम रहो पुर्ण कि लिमा हिंदी में और इस को हम बोलता है इंगुल फूल मून वे ठीक है 15 धिन जो होते है उसमें पहला दिन को बोलेंगें आप प्रथम better पर दूसरा दिन को सेकेंड दे ओफ शुकल पक्ष तीसरे दिन को थर्ड दे तृतिया चतूरती पंचमी शस्टी ऐसे हम बोलते हैं कि इसको पक्ष पूरा पंदरा दिन तक चलेगा फिर जब पंदरवा दिन आएगा तो पंदरवे दिन के दिन वापिस से मुन जो है पूरा पूरा आस्मान से गायब हो जाएगा उस दिन के जो उस दिन को बोला जाता है फिर अमवस्या और उस अमवस्या के बाद से जो दिन चालू होते हैं आपके उन दिनों को हम क्या बोलते हैं तो वो होते हैं आपके क्रिश्न पक्ष तो वो पंदरा दिन जो होते हैं वो तो यह ओगा आपका फूल वारे टैम्प में नीवमून दे हो गया-उसको बोलते हैं, okay मून दे तिक तो यह होगे आपका क्या मवश्या का दिन हो जाएगा उस दिन को आप वैसे ही आप देखेंगे यह डिवाइड है जो यह फर्स्ट फेज है जो मून है आपका यह गायब होने से लेके यह वापिस मून पुल आने तक का पक्ष को बोलते हैं हम लोग क्या सुकल पक्ष सुकल पक्ष और वैसे ही फूल मून जो होता है पूरा मून जो पुर्णिमा का मून दिखता है वहां से फिर आपका अम अवस्या आने तक के टाइम को हम लोग बोलते हैं क्रिश्न पक्ष तो देखिए आप इसमें यह देखें आपका यह तिथी ऑफ मून है नियू मैंने बताया ना फूल मून से नियू मून जब घयाव रहता है और यह आपका क्या होगा है नियू मून टू फूल मून ठीक है सुकल पक्ष में कैसे पढ़ा जाता है देखिए ती ती क्रिश्न पक्ष प्रति पदा रुती तृति चतृति तो आप यह देख सकते हैं ऐसे ह आप ये अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं और हर डे को क्या क्या बुला जाता है वो आपको समझ आएगा पहले से लेके तीसवे तारिक तक का है ठीक है अच्छा चलिए अब आपको एक और चीज है हम लोग जेनरली जो फॉलो करते हैं उसको हम लोग बोलते है गेगोरियन के कलेंडर होता है जी और जेन कलेंडर भी बोलते हैं जिसको वो होता है आपका जेनरली थ्री सिक्सिटी पाइफ डिए डेस प्लस 6 आर्स का EL highly six आर्स चार साल में six into four होते हैं और 24 hours बनता है और लीपियर वाले साल में हम लोगो 366 days देखने को मिलते हैं जो इस साल था इस साल है ठीक है जो अभी फरवरी 29 का था ना इस साल तो यह लीपियर का आपको concept है वैसे ही जो हम लोग follow करते हैं उस calendar को क्या बोलते हैं हम लोग उसको समवत is 57 years ahead of Georgian calendar ठीक है इंग्लिश calendar से अब विकरम समवत जो है इसको विकरम समवत क्यों बोला जाता है तो actually होता यू है कि उजयन के साका king जो होते हैं वो जो उस time पर होते हैं उजयन के king वो defeat करते हैं कि इसको साकास को तो उसके कारण इनका नाम रहता है विकरम तो उस नाम से फिर चालो हो जाता है विकरम समवत और भी फॉलो हमारा जो government ओफ इंडिया वो भी इस calendar को फॉलो करता है ठीक है अब आपको पता यह बताना है कि और क्या है कि एक concept और है मलमास का concept जो लास्ट यहर हमारा सावन जो है सावन का मन्त आप देखे थे वह काफी लंबा 50-55 डेस का मन्त था उसका रीजन क्या है तो बेसिकली जो हमारा हिंदू कलेंडर है वो बेसिकली आपका मून के उपर बेस्ट है और मून को जैसे जैसे यह आपका अर्थ है और अर्थ को एक rotation करने पर सन का कित्ता टाइम लगता है तो 365 डेस 6 आर्थ लगते है वैसे अर्थ का rotation करने में मून को लगते है 32-31 डेस अब इसमें होता यू है कि 29-30 डेस 31 डेस ऐसा लगता है उनको अप्रॉक्सिमेटली ठीक है अपो जी पे है कि पैरेज जी पे है उसको देखते हुए तो अब होता यू है कि मून जो है वो रिवाल्व करता है और आप 30 को इन्टू करेंगे 12 से तो 360 आता है बट मैंने बोला कि मून का जो अब यही 33 डेस जो है आपका 33 डेस हर जो तीन साल बाट जो आपका होता है मल मास के रूप पcolored यापका मन्त किसी भी पर्टिकुलर मंत में ड किया जो यहापको ममास का こ वैसे ही चैत्र जो होता है पहला मैना फिर उस मैने को क्या बोला कौन से मंथ में जंदली पढ़ता है तो अभी कुछ मैने पहले एक-दो मैने पहले ही आप पर निकला है कौन सी नौरात्री चैत्र की नौरात्री गर्मी की नौरात्री उसी नौरात्री का पहला दिन जो होता ह इतने मंत है और यह आखरी मंत होता है फागुन का end करता है ठीक है फागुन के बाद फिर चैतर आ जाएगा तो अभी हमको यही समझना है यही सारो सारो को देखना है कि चैतर में कौन-कौन सी चैतर के सुकल पक्ष में कौन-कौन सी चैतर के कृष्ण पक्ष में कौन-कौन सी तहवार पड़ते हैं फिर वैसे ही हम आगे देखेंगे क्या कि हमको सावन के किस-किस कौन से पक्ष में कौन-कौन से तैवार पड़ते हैं और यही क्वेश्चन जनरली पूसता है और उसके साथ साथ हमनों एक-एक तैवार को एक-एक पेस्टिवल को डिपली समझने की कोशिश करेंगे ठीक है चलिए तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक वो बनाता हूँ एक ग्राफ चलिए बनाया जाए आप यहां लिख सकते हैं क्रिश्ण पक्ष ठीक है और दूसरा पक्ष मैंने 15 दिन के कौन सा बताया तो वह आपका शुकल पक्ष अब यहां पर हम लोग पहले के 6 महने के बस बात कर रहे हैं ठीक है फिर सेकेंड 6 महिने को अगले क्लास में हम लोग देखेंगे पहले 6 महिने में कौन-कौन से चैत्र ठीक है इसके बाद आपका कौन सा है बैशाक फिर आपका जेट फिर असाड भादो असावन फिर आपका पड़ेगा भादो ठीक है चैत्र मंद के क्रिष्ण पक्ष में कोई तहवार नहीं पड़ता बैसाग के क्रिष्ण पक्ष में कोई तहवार नहीं पड़ता जेट के क्रिष्ण पक्ष में कोई तहवार नहीं पड़ता तो यह आपको समझ मैं इसलिए इसको बना रहा हूँ कि आपके लिए इजी होवा चैतर में जो पहला मेंठ़्ुश हम पसर पेलेंडर के शीम ही साब से पहला दिन होता है नवरात्री और नवरात्री का पढ़ती है फिर तीसरे दिन जो आपका उसके बाद और चैत्र में कोई तहवार नहीं पड़ता फिर आपका अगला महना आता है जो बैसाग का महना बैसाग के महने में जो तृतिया थर्ड डे ओफ सुकलपक्ष होता है वो होता है आपका अक्षय तृतिया इसको हम लोग आपको टेंशन करता हूं मेना यह काफी easy रहेगा handy रहेगा रिविजन करने के टाइम पर ठीक है क्या पड़ता है थर्ड डे पर अक्षय तृतिया जेट में शुकलपक्ष में कुछ नहीं जेट जो महना है उसमें कोई भी तहवार नहीं पड़ता है ठीक है अक्षय तृतिया होने के बाद जो पूरा महिना जेट का है उसमें कोई भी तहवार नहीं पड़ता है ठीक पिर आपका मन्त आता है असार का असार के मन्त में आपके क्रिश्न पक्ष में कोई भी festival नहीं है अब होता है दूसरा रथ यात्रा वो कब पड़ता है आपका तो शुकलपक्ष के दूसरे द्वि जथ यात्रा ठीक है अब अगला मेहन आता है सावन तो अब पहली बार आप कृष्णपक्ष में कोई फेस्टिवल देखेंगे वो फेस्टिवल होगा आपका सावन में अमवस्या का दिन जो की पंदरवा दिन होगा कृष्णपक्ष का उस दिन पढ़ता है हरेली और हरेली इस फेस्टिवल ऑफ छतिजगर असा बोल सकते हैं तो यहां आपका पड़ेगा फिफ्टीन्थ डे में हरेली अमवस्या का दिन होता है यह मतलब चांद आपको नहीं दिखेगा इस दिन और इसी मन्त में सावन में आपको एक और वेस्टिवल पढ़ता है वो है आपका सुक्लपक्ष के पाच्वे दिन डैट इस नाग पंचमी ठीक है अब देखिए सावन का जो पाच्वे दिन आपका पड़े गया सावन की क्या नाग पंचमी नवा दिन पाच्वा निकला पर सश्टी आएगा सप्तमी आएगा अश्टमी आएगा नवमी वाला दिन जो होता है नवमी वाले दिन भोजली को आपको जवारा भोजली क उगाने के लिए मिट्टी में डाला जाता है ठीक है तो भोजली आपको लिख सकते हैं 9th day जो होता है 9th day of seven that is भोजली ठीक है भोजली और उसके बाद आपका इसमें पुर्णीमा का दिन मतलब जो सुक्ल बंधन ठीक है पुर्णीमा का दिन होता है ठीक अब भादों में आपको बहुत सारे तहवार मिलेंगे तो भादों में पहला दिन होता है उसमें आप लोग क्या करता है भोजली प्रेथ के जवार rag कोके द्ला करते हैं करते हैं ठेक, तो लिख लीजे, फर्सट डे of क्रिष्न पक्ष, यहां ख्रिष्न पक्ष süऔर आको लाइन से तहवार, दिखेंगे हैं। सारे तहवार इसमें बहुत सारे है, भोजली, विसर्जन कि 2nd जो होता है उसमें होता है बहुरा чет, बहुरा, चौत सिक्स्थ डे में होता है आपका कमरचट सेवेंथ एट्थ डे में होता है जैनमाश्ट मी जिसको आठे कनहिया भी बोलते हैं चत्तिस गड़ी में पंदरवा दिन जो होता है फिफ्टीन्थ डे कृष्ण प्रक्षका जो कि आमवस्या होता है वो होता है पोला तो हमने दो तहवार देख लिया पोला वाले दिन और एक और इम्पतन आपको बाला मुलोच कही दिन तहवार देखेगा वो है दिवाली तो यह हमने देख लिया अब इसे के साथ आपको सुकलपक्ष में क्या मिलता है तो सुकलपक्ष के थर्ड डे में आपको तीजा मिलता है तीजा इसको और हर्ताली का तीज भी बोलते हैं हर्ताली का तीज इसी दिन आप लोगों को याद होगा आपकी मम्मी होंगी वो माय के जाती होंगे अपने आप लोगी बचपनद अपने मामा के घर, नानी के घर जाते होंगे, तो ये वही तैवार है, तीजा का तैवार, हाफ यismus य125 चलता रहता है, इस टाइम पर एक्जाम्स हुए रहते हैं, या एक्जाम्स होने को होते हैं, ठीक है, तीजा, हो गया तीज चतूरती हो गया फिर एक और गया पढ़ता है हाँ इसी दिन में इसी मन्थ में आखरी जो होता है पूरणीमा शुकलपक्ष का उस दिन नवखाई होता है क्या फिफ्टीन टेज नवखाई तो यह आप लोग के स्क्रीन पे है इसको आप लोग अच्छे से पॉस हो जाएगा चिक है चल यह से कंफ्यूजन कम होगा आप मल्टिपल टाइम इसको रिवाइस कर लेंगे तो लेट उस मूफ तो फर्स्ट फेस्टिवल डैट इस नवरात्री यह आप जो स्क्रीन पे देख रहे हैं यह नवरात्री में दुरगा माता का आइडल है अब नवरा में हो गया आपका चैत्र एन कुवार ठीक है कब मनाई जाती है तो शुकल पक्ष के पहले दिन से लेके नवरात्री अब इसमें पहले दिन को क्या बोला जाता है तो यह दीपली में और होता है तो पहला दिन जो होता है 36 गडिया में उसको बिरही फुलोना बोलते हैं ठीक आपका वीट, राईस, अरहन, चना इसी दिन से तो आपको फोटों के लिए गागा क्या माथा कफेखं़ हरे पणडाल लगा लगा के स्थापित किया जाता है तो यह और आपका पूरे 9 दिन घू के introduced सुबा और साम पूजा होती है ठीक है नौरात्री में और उसको क्या बोलते हैं आपका तो पहदा ठीक है जवारा को रोपते हैं और माता का पूजा करते हैं इसको बोलते हैं पहदा ठीक है फिर आठवा दिन जो होता है ये नौ दिन चलेगा फिर आठवा दिन जो होता है आपको नौरात्री के बारे में पता होना चीए में यही था चैत्रेंक वा शुक्ल पस्च लेके नौ वा ठीक है मैं अडिशनल नौरेज वार आप लोगों को देते रहता हूं सब चीजों को चलिए तो नेक्स्ट इस अक्षय तृतिया यह आपके दिन स्क्रीन पर दिख रहा है आपका क्या अक्षय तृतिया इस दिन को बहुत ही आउस्पीशियस माना जाता है गोल्ड खरीदने के लिए और इस दिन में आपको पता होना चीए कि कोई भी मैरिज का मुहुर्त नहीं होता है इस दिन होता क्या है यहां दो आइडल बैठाय जाते हैं देखिए आपको होना चीए अक्षय तृतिया के दिन कोई भी मुगूर्त निकालने का कंसेप नहीं है इस दिन पूरे दिन शादी कभी भी हो सकती है मुहुर्त खोजने की जरौत नहीं पड़ती चीख है यह आपके स्क्रीन में दिख रहा होगा यह देखिए कितना अच्छा से सजाया इसलिए खीची गई है चलिए तो अक्षय तृतिया हमें आपको और पता होना चाहिए कि इस फेस्टिवल में क्या करते है तो लिखते चलिए आप लोग देखिए मैं बोल रहा हूँ सब कि अब लिखते चलिए कर से सुनना नहीं है इस क्लास में everything you have to note down in your copy पुत्रा पुत पक्ष बैसाक के मंद में ठीक है यह important है question में जो आ सकता है इसी दिन आपका और क्या है परशू राम जयन्ती भी होती है ठीक है परशू राम जयन्ती क्या होती है परशू राम जयन्ती also इस दिन unmarried जो गर्स होती है वो उपास रखती है अच्छा शादी होने के लिए also आपको यह पता होना चीए इस दिन आपका और क्या-क्या इंपोर्टन चीज़े है तो इस दिन आपका सुदामा जी जो है भगवान सुदामा कृष्ण जी से मिलने आये होते हैं जो आपको स्टोरी पता होगी वो आते हैं उनके महल में तो एक क्रिश्ण सुदामा का मिलन वाला भी स्टोरी हो गया वेद व्यास जी ने महाभारत इसी दिन लिखना चालू किया था कि इसने वेद व्यास ने ठीक है also जो पूरी में जगननात जी का चैरियाट है जो रथ ह है उसको आज के दिन मतलब आज बोल रहो है अक्ति के दिन ही अक्षातितिया के दिन से ही स्टार्ट किया जाता है बनाने के लिए तो इसके बाद आपको अगला तहवार दिखेगा वो है रजूतिया यह दिन मनाना चालू किया गया था तो अब अगला तहवार आप देखत सब्लते हैं मरत्यात्रा। जिस पर्टिकुलर तहवास्ज में आपके बलराम जगनाजी अनकी बहन सिस्टर सुभद्रा इस तीनों के तीनों का रथ निकलता है तो यह जाता है ने के आंट के हान मासी सकते हैं और इस रजूतिया सेकेंड डे ऑफ क्या क्या होगे आपका हाँ शुक्लपक्च असाड दूसरा दिन यह देखिए तीन आपको चैरियट दिख रहे हैं यह तीनों चैरियट में एक मैं सुभद्रा जी है जो सिस्टर है बीच वाले में जगनात पूरी जी के जगनात अइडल भगवान है और यहां पर आपके उनक जा रहे हैं गुंडीचा टेंपल ठीक है तो आप लोगों को यह पता होना चाहिए इसको शत्तिसगड़ी में क्या बोलते हैं रजूतिया ठीक है नाउ नेक्स्ट मूँव तूर्ड्स लेट अस मूँव तूर्ड्स हरेली तो हरेली जो है आपका तहवार बहुत ही इंपोर है अमभस्या के दिन सावन में ठीक है अमभस्या किया सावन इट इस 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 फार्मार्श को डीचार्बल को मिन ली ठीक मंप took में में टीले इस था Fare expressed आदिक जर्ड मों स्कॉटर्ली मूष एंप ति हल रखा हुआ है टंगिया रखा हुआ है ठीक है हसिया रखा हुआ है सौ बोलते हैं जिसको हसिया रखा हुआ है ठीक है नांगर हल इन सब की पूजा की जाती है इसका all together मतलब है जो भी चीजें जो भी आपके instrument जो भी अवजार आपके लगते हैं पार्मिंग करने के लिए उस particular सारे के सारे instrument का उस दिन पर पूजा किया जाता है और इसी दिन आपको पता होगा कि क्या मनाया जाता है गुरहा चिला बुरहा चिला बनाया जाता है हर घर में और ये गुरहा चिला को खाया जाता है इस particular दिन में ठीक है आपको पता होना चाहि अगर कुछा हुआ है तो इसमें आपको पता होना चीए हरेली में कुटकी देवी का पूजा किया जाता है और कुछ जगहाँ पे गोरईया देव का भी पूजा किया जाता है किसका गोरईया देव यहां पे जो औरते होती है वो दिवाल में सवनाही बनाईती है क्या होता है सवनाही क्या होता है सवनाही जो है जो में जो आपके घर का में जो होता है आपका दिवार उस में डिवार जो बाहर की होती है उसमें काव डंग से जो घर की लेडिय की दिन ऐसा माना जाता है इस दिन जो आपकी तांतरिक पावर होते हैं ब्लैक मैजिक पावर होती है न ये सब काफी स्ट्रॉंग होती है तो उससे बचने के लिए इविल से बचने के लिए इसको लगाया जाता है to avoid the evil spirits ठीक है to avoid the evil spirit as they become more effective on the day of आमवस्या और हरेली ठीक है तो वो होता है सवनाही ठीक है आप लिख लीजिए गा उसका अपना इसके साथ साथ इस particular day में गेडी लोग चलते हैं और इसका enjoy करते हैं तो ये होता है गेडी गेडी क्या होता है ये होता है जो आपका लकडी से बनता है और ये आपका लोग खड़े होते हैं और इसमें गेडी क्या करते हैं चड़ते हैं ठीक है तो ये देख लेंगे आप आप लोग सुबह सुबह उठते होंगे हरेली के दिन तो आप लोग को याद होगा कि राउत आते हैं आपके घर में और राउत लोग क्या करते हैं नीम का पत्ता लगाते हैं नीम का पत्ता हर घर के बाहर दिखता है आपको हरेली फेस्टिवल में तो ये आपको बता होना चीए और ज्यादा कुछ इसमें है नहीं फिर ठीक है अब ये भोजली फेस्टिवल होता क्या है ? तो दिखे, भोजली कपड़ता है शुक्लपक्च नवमी ठीक है ? मैंने बताई नवमी और ये फेस्टिवल को और बोलते है फेस्टिवल ओफ फ्रेंड्शिप या बोलते हैं ? फेस्टिवल फेस्टिवल में होता यूं है कि गाउं में सारे घरों से सब लोगों को बोलते हैं कुछ-कुछ लाके अनाज जो भी अनाज जैसे गेहूं है चामल जो उगाना है आपको उस सब को ठंडी के टम राइस उपता है न तो राइस वाइस सब के सब इखटा करते हैं और इसके दिया जाता है उनमें से साट घरों में भी सेवन हाउसेज में जर्मिनेट हो जाता है तो लोग ये मानते हैं उस साल में रगिया और एधा रेखा और अधिया बोलते हैं आपका मतलब दूसरे के लैंड को जनरली क्या होता है जो छोटे फार्मर्स होते हैं वो दूसरे के ल रहेगा ठीक है आप समझ रहे हैं कि अगर वो साथ घरों में उप गया तो वैदर एंड तो इसको आप बोल सकते हैं क्या इट इस प्रीडिटर्मिनेशन ओफ प्रीडिटर्मिनेशन अफ कोर्स ओफ एक्षिन अफ वाटर इन लेंड एंड रैदर ठीक है मैंने जो इस्टोरी बताई वो अपने वर्ड्स में लिक लिजएगा ठीक है होता यूहीं है भाई गाओं में ठीक है और तो क्वेशन ने कुछ है कि कौन से पेस्टिवल में बार बार एक गंगा वर्ड का यूज होता है तो देखे इस भोजली फेस्टिवल में आपका है क्या बोला जाता है अहो देखे अहो देवी मैं यह गाना लिख रहा हूं जो बोजली में गाते हैं गंगा देवी गंगा लहर्तरंगा तो अगर क्वेश्चन पेपर में आता है आपके कि बार बार गंगा वर्ड कौन से पर्टिकुलर फेस्टिवल में यूज होता है तो इसको याद कर लिजेगा हिंदी में लिखा हुआ हूं मैंसी लिए स्पेशली कि गंगा गंगा अहो देवी गंगा देवी गंगा लहरे तुरंगा तो गंगा गंगा दो बार वर्ड कहां आ रहा है बोजली तेस्टिवल में आ रहा है ठीक है और यह जंदली जो यह करते हैं इसने ब्रदर एंड सिस्टर करते हैं ठीक है चलिए यह हो गया आपका हरेली हो गया बोजली हो गया आप क्या बता है आपका नेक्स्ट इस कमर्छट के बारे में ज्यादा कुछ लिए कमर्छट परता आपका शिग्स्ट डे ऑफ कrishन पर्ट इन भादव शिक्स् अपने son and daughter के लिए इस particular long life के लिए इसमें fast रखती है और फिर जब शाम को खाना खाती है तो उस ताइम पे क्या खाती है छे अलग अलग भाजी जो होते है आपके भाजीों से मिला हुआ एक भाजी बनाई जाती है जिसमें six different different type भाजी होती है ठीक है तो छे प्रकार की भाज की जाती है तो जहां सब मदर्स मिलती है वहाँ पे कुंड खोदती है जमीन पर ठीक है कुंड और उसमें शिवगौरी को रखती है और शिवगौरी की पुजा करती है ठीक है अब प्रसाद क्या क्या दिया जाता है इसमें तो यह आपको पता होगा प्रसाद होता है इसमें महुआ, चना, उरद, लाई, दही और एक बहुत आपको पता होगा आप कभी कमरचट के एक दो दिन हफते भर पहले कभी आप बजार जाते होंगे तो गाओं की औरते हैं या जमीन में लोग बैठे होते हैं रेड डिश कलर का चावल लेके बैठे होते हैं तो इस दिन वही खाया जाता है ठीक है क्या पसर राइस जो दही घी खाते हैं वो इस दिन जो होता है काउ का नहीं खाते हैं भैस जो होती है न बफैलो का मिल्क हैं बफैलो का घी ये सब बफैलो का दही ये सब खाया जाता है, काउ का नहीं खाया जाता है, तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, चिक है, चिक है, चिक है, देन नी है, नेक्स्ट आठे कनाया जो जन्माश्ट में होता है, वो 8th day of, 8th day of krishnapaksh में पढ़ता है, किसके भादों के, और इसमें कुछ नहीं ह क्शेंता एाथवा बच्च जो है तो वहर बच्च्च्छे को जैसे उनके वाइफ का होता था मार दे तो उनके स्टर ने के मामा थे Α ok वह करते हैं कि mesmo Skywalker को उनके फादर ने बाहर ले जा कर बचा दिया था और क्रिष्णभग्वान ने फिर कंश का वद किया था ठे कै अरग इस दिन होता क्या है जो आपका जो घर होता है गाओं में आप देखेंगे कहीं भी तो उसमें होता इह हूँ है कि जो किच्चन होता है उसमें आर्ठ कनहिया का फोटो बनाया जाता है कैसे वो फोटो बनाया जाता है देखिए यह इसा रहता है वो अ तो यह आपका ऐसी आठ भूक बनाया जाता है आखरी आठ बेदर ठीक है यह कहा बनाया जाता है कि शिवर किचन में ठीक नावा द लेग नेक्स्ट इस पूरा पूरा का फेस्टिवल देख रहे होंगे आप आपको सीधा दिख जाओगा यहाँ पे क्या पूरा का मतलब क्या होता है सबसे पहले आपको पता होना जी पूरा का मतलब होता है प्रेगनेंट तो प्रेगनेंट का मतलब क्या होता है समझे आप जो इस टाइम पे हम लोगों ने धान लगा रखा है अब धान लगाने के बाद जो उसका वह होता है बाली होती है उसके अं कि अभी तक उन्होंने सारा काम कर लिया है उन्होंने क्या कर लिया है उसमें उन्होंने उगा दिया है क्या सीट्स डाल दिये हैं जर्मिनेट होने के लिए अब चोटे-चोटे-चोटे वह सीट्स जो हैं वह उग गये हैं और बाली बनती जा रही है तो इस पर्टिकुलर टाइम में क्या होता है अब इनके पास इसको कौन पूरा नांगर जोते हैं उसमें यूज करते हैं ये बफैलो को बैल को यूज करते हैं तो बैल की पुझा इसलिए इस दिन करते हैं लोग कि इतना इन्होंने हेल्प किया हमारे पुरे के पुरे इस पर्टिकुलर टाइम में हमारे फार्मिंग के लिए तो ये इसलिए फेस्टिवल मनाया जाता है बुल जो होते हैं बुल मेड़ अफ ख्ले आर वर्शिप्ट इसलिए ठीक है बुल अब जहां पर जो जिनके पास एक अब ही जो आपका है कब परता है मैंने बताया था मवस्या के दिन परता है ठीक है मवस्या के दिन परता है भादों में ठीक है और आपको पताना ची वह अपने जो आपके क्या होते हैं बुलोक्स होते हैं बुलोक्स उनको काफी अच्छे से डेकोरेट करते हैं कौन फार्म तो इसा नही नहीं है, वह यह पोरा में बनाया जाता है, होता यूं है कि जो तीजा और पोरा का तहवार है वह एक साथी एक ही tizn by पढ़ता है, तो दोनों चीजें एक ही टाइम पे बनाहीं जाती है, तो लोगों को समझ नहीं हाता है, बड आपको explicitly कहीं पेपर में पूछता है तो पूरा में आपका खुर्मी बनाई जाती है और तीजा में ठेटरी, ठीक है? अब इसी के बाद अगला तहवार कौन सा पढ़ना है हमको? तीजा का तहवार तीजा का जो तहवार है इसमें आप देख रहे होंगे कुंड बना हुआ है और यहां पर आपको इस कुंड में तीजा पढ़ता का अब इसके पहले वाला हमनों सब कृष्ण पक्ष का देखने पूरा तक का अब पूरा मवस्या में आया मवस्या खतम हुआ एक कम आया तीजा इस दिन होता क्या है जो मदर्स होती है आप लोग खुद भी जब छोटे होंगे तो अपनी मम्में के साथ माय का जाते रहे होंगे उस घर में जाती है और जो मदर्स होती है जो वाइप्स होती है actual में वो किसका पुजा करने जाती है गौड़ी शंकर का तो यहां पर ऐसा कुंड़ बनाया जाता है और गौरी शंकर को रखा जाता है और यहां worship की जाती है ठीक है? और इसी दिन आपका ठेयर्टरी बनाई जाती है यह आपको पता होना चाहिए ठीक है तो आप लोगों को सारे जो तहवार थे आज तक जितने भी थे यह हमने बता दिये आप जो बचे वे तहवार है हम लोग वो next class में देखेंगे वो 8-10 और बचे वे festivals अगर आप तो guys आप लोगों को कहीं classes अच्छी लग रही हो हमारे content अच्छे लग रहे हो तो like कीजि students who are there for the preparation जो serious preparation करने के लिए हैं ठीक है तो till the next class keep studying guys thank you